पूरी डिटेल में चाहती है जनता।
छः सात साल रिलेशन चला मेरा।
उसने अपने घर पे बात क्यों नहीं रखी? मतलब क्या वजह थी या कोई डर था?
इंटरकास्ट की प्रॉब्लम सबसे बड़ी प्रॉब्लम आज के टाइम में।
देख रही है तुझे वो, कुछ बोलना चाहते हो? पंद्रह साल के बाद लड़की अचानक से बोल देती है कि मेरे घर वालों ने मेरा रिश्ता कर दिया है। So hey everyone welcome back to my channel स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। आपका आगे का शिष्य nitin watts आ चुका है एक ऐसे शख्स को पकड़ के जो काफी दिनों से भाग रहा था। मैं इसको बोल रहा था भाई बता दे तेरी लव स्टोरी बता दे। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत ही ज्यादा कमेंट्स आ रहे हैं कि शोभित की लव स्टोरी, शोभित की लव स्टोरी। तो आज मैं इसको पकड़ के लाया हूँ। रात हो चुकी है, मैंने घर बिठा रखा है, इसको जाने नहीं दिया। मैं कहा आज तेरी लव स्टोरी बता के फिर जाने दूंगा। तो सबसे पहले तो शोभित जी आप कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ, आप बताइए सब।
शोभित जी ब्लश कर रहे हैं गाइस।
मैं हंसता रहता हूँ थोड़ा थोड़ा, तो ऐसे ही लगता है सबको मैं ब्लश
तो इनका यही हंसता खिलता चेहरा आप सबको काफी पसंद आ रहा है। तो इनकी लव स्टोरी जान के आपको उतना ही दुख भी होगा। भागने नहीं देंगे अब इसको। नोरा को छोड़ दो, आप कंफर्ट होके बैठ जाओ आराम से, दिल थाम के बैठ जाइए, बस थाम के बैठ जाइए।
बैठ जा तू, सुन ले।
आपकी डिमांड पे हो रही है ये चीज, आप सब लोगों की डिमांड पे, नहीं तो ऐसा कोई इरादा नहीं था। आपने बोला तो ये चीज आज आपके सामने लेके आया हूं मैं। तो शोभित जी शुरू करिए शुरू से।
हम्म, तो यार मैं क्या बताऊँ ना, बचपन की बात है तो ज़्यादा मैं कुछ एक्सप्लेन नहीं करना चाहता। क्या होता है ना कि जो गया वो तो गया, कोई बात नहीं, पर ठीक है वो जहाँ भी है खुश है अपना।
तो मैं ये बता दूं कि इनका बचपन का प्यार था, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे वो वाला। पूरी डिटेल में चाहती है जनता।
तो स्टार्टिंग मेरी ऐसे थी कि बचपन की बात है, वो बचपन का जैसे अट्रैक्शन होता है ना, एक किसी लड़की को देख के अट्रैक्ट होना, पसंद आ जाना, हाँ कुछ भी कह सकते हैं, मतलब पसंद आ जाना कि यार ये लड़की से हो जाए तो मतलब बात बन जाए लाइफ में।
जुर जुर जुरी टाइप।
सेकंड क्लास से लेके मान लो सेकंड थर्ड में स्टार्ट हुआ था, अट्रैक्शन हुआ, टेंथ तक ये चला था। प्लस वन में जाकर बात हुई, प्लस टू में जाकर साथ हुए।
मतलब आठ साल ये पहले उसके पीछे रहा है, उसको ताड़ता रहा है, उसको दूर दूर से ताड़ता रहा है। आठ साल।
हाँ, वन साइडेड लव था, आठ साल तक तो वन साइडेड था, उसकी तरफ से तो कुछ नहीं था। मैं कहा ठीक है अगली की मर्जी होगी तो वो कर लेगी, नहीं करेगी तो कोई बात नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसे प्लस टू में हमारी, मैं प्लस टू पास आउट की थी, मुझे याद है। प्लस टू करने के बाद हमारी बातचीत जैसे स्टार्ट हुई, बात करने के बाद उसकी तरफ से भी थोड़ा सा रिस्पॉन्स आया, मेरी तरफ से रिस्पॉन्स आया, तो हमारी बात आगे बढ़ी। आगे बढ़ी। स्टार्टिंग में तो एक दो साल तो ऐसे ही रहा था कि मेरी तरफ से ही लव था, कि स्टार्टिंग में उसकी तरफ से मेरे को लग नहीं रहा था कि उसकी, वो भी कहती थी कि नहीं मेरी तरफ से कुछ भी नहीं। मैं चलो ठीक है,
मतलब वो कहती थी कि मेरी तरफ से कोई प्यार नहीं है, लेकिन फिर भी आपके साथ रह रही थी।
हाँ मतलब ठीक ऐसी था। मेरे को अट्रैक्शन थी ज़्यादा कि बचपन का प्यार है यार, मिल गया मेरे को। मेरे को बस वो ही खुशी थी, उसी खुशी में मैं रहा, रहा कि चल यार वो मिल गई मुझे, और इससे ज़्यादा क्या चाहिए। उस टाइम नई नई फेसबुक चली थी, मुझे याद है कि नई नई फेसबुक चली थी। मैं एक एक हफ्ता उसका वेट करता था उसका मैसेज का, कि उसका मैसेज आएगा। वहीं से उतना जितना भी दो मिनट भी बात, पाँच मिनट बात होती थी मेरी फ़ोन पे अगर होती थी तो। नया नया रिलेशन था, पाँच छः महीने की बात थी रिलेशन में, दो हफ्ते फ़ोन नहीं आया मेरे पास, दो हफ्ते फ़ोन नहीं आया, मैं तो घबरा गया। मैं कभी इधर जाऊं, कभी गली में जाऊं, कभी देखूं, कभी बुलाऊं, मतलब दिखे ना मेरे को। तो यार वो वो वाला सीन मुझे आज भी याद है। मैं बहुत घबराया था, मैं कह पता नहीं क्या हो गया। फिर जैसे ही कॉल आया कि तीसरे हफ्ते की मैं नहीं कर पाई और जैसे मैं बिजी थी, तो मुझे शांति हुई। मैंने किसी ना किसी को कह के उसके पास बात पहुंचाई कि मुझे बात करनी है, मैं टेंशन में हूँ। तो जब उसको पता लगा ना कि मेरी भी इतनी केयर है तो उसकी तरफ से भी आने लग गई। एक साल
मतलब धीरे धीरे उसकी तरफ से भी रिस्पॉन्स आने लगा, अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स आने लगा गाइस।
हाँ आने लग गया था काफ़ी, आ गया था, आ गया था, बड़े प्यार से आ गया था। एक साल के बाद ही आया था मेरे ख्याल से, एक साल तक तो ऐसे ही चलता रहा। उसके बाद उसके घर वालों ने उसको फ़ोन दिलवा दिया खुद का।
फिर आशिकी शुरू।
हम इंस्टा पे बात करते थे क्योंकि इंस्टा पे ना वो उस टाइम न्यू न्यू आया था, क्रेज़ था इंस्टाग्राम का। फिर हमने इंस्टाग्राम पे ही बात करना स्टार्ट किया, तभी मैंने अपनी आईडी वगैरह बनाई इंस्टाग्राम पे, उसने भी बनाई। हम बात करते रह-, रहते थे, कभी होती थी कभी नहीं होती थी, रात का नहीं पता कभी है नहीं है, मतलब ठीक है उसकी तरफ से ठीक है, जितना हो सकता था कर लेती थी।
तो चलिए अब तो ये आ रहा था चढ़ाव कि रिश्ता शुरू हुआ, चढ़ाव आया, चढ़ाव आया, आया आया आया, गुजरता रहा जैसे तैसे। उतार की वजह कब आया, क्यों आया, किस वजह से आया और क्या हुआ था ऐसा?
क्या बताऊं कि इसलिए किस्मत की बात है, किस्मत नहीं थी साथ, किस्मत ने साथ नहीं दिया। मैंने तो अपना बहुत ट्राई किया था, छः सात साल रिलेशन चला मेरा, कभी उतार होता कभी चढ़ाव होता।
नहीं, लेकिन कुछ खास वजह, कुछ रीजन?
रीज़न मेरी तरफ से कोई रीज़न नहीं था, मैं तो कभी मतलब मेरी तरफ से तो मैं कभी गलत चला ही नहीं किसी भी चीज़ को लेके। सबको पता है, मतलब जो जो मुझे जानता है उसको सबको पता है कि मैं अपनी तरफ से गलत कभी नहीं चला। पर उसने एक ही डिसीजन गलत लिया, उसने घर पे बात नहीं की। उसने अपनी, मैं बस यही चाहता था कि वो कम से कम बात तो रखे अपने घर वालों के आगे ना। मैंने तो हाँ, घर पे आना जाना उसका अच्छा था, मम्मी पापा भाई भाभी सबसे मिली हुई थी वो।
तो आपने अपनी मम्मी से मिलवा दिया था? तो उसने अपने घर पे बात क्यों नहीं रखी, मतलब क्या वजह थी, या कोई डर था या कोई और दिक्कत थी? उसने अपने घर पे बात क्यों नहीं करी, इस चीज़ की कोई वजह?
कि मैं अगर अपने पापा को बता दूंगी अपने रिलेशन के बारे में। हमने सात साल रिलेशन रखा पर घर पे पता नहीं लगने दिया उसके घर पे एक दिन भी, उसके घर पे आज भी नहीं पता उसके।
तो लेकिन ये चीज़ शुरू में नहीं सोची कि उसने रिलेशन शुरू करने से पहले कि मैं रिलेशन रख तो रही हूँ और लंबा चला भी रही हूँ, दोनों तरफ से प्यार भी है और मैं अपने घर पे नहीं बताऊंगी, तो ये इस रिलेशन का फ़ायदा क्या हुआ? तो ये चीज़ तो शुरू में सोचनी चाहिए ना इंसान को।
हाँ, मैंने उसको बहुत बार कहा था कि घर पे बात कर लो, कर लो, कर लो, बात कर लो, पर अगली ने नहीं की। मैंने फिर फोर्स नहीं किया, इंसान की मर्जी होती है, उसकी मर्जी।
तो कभी उसने ये नहीं कहा कि आप खुद आके मेरे पापा से या मम्मी से किसी से बात कर लो या फैमिली को लेके आके बात कर लो, कभी ये चीज़ नहीं हुई?
नहीं, उसको नहीं, एक तो इंटरकास्ट की प्रॉब्लम थी ना, इंटरकास्ट की प्रॉब्लम सबसे बड़ी प्रॉब्लम आज के टाइम में। मेरे ख्याल से मेरा रिश्ता तभी टूटा है, शायद मैं पंजाबी होता तो मेरा रिश्ता नहीं टूटना था।
तो वो पंजाबी थे और आप?
वर्मा है हम, तो लगता मैं पंजाबी हूँ पर मैं हूँ नहीं पंजाबी, मैं तुमको ही बता दूँ। मेरे ख्याल से रिश्ता, मैं पंजाबी होता तो शायद तक मेरा रिश्ता बन जाना था, पंजाबी करके मेरा रिश्ता रुका। पर उसने कोशिश नहीं की, सबसे बड़ी बात यही है। पंजाबी और हिंदू की चलो बात बाद में करेंगे, आपा आपा कोई किसी समाज की बात नहीं करना चाहते हैं अब। पर उसने अपनी बात नहीं रखी घर पे, ना उसने कभी बात की, अपने पापा से भी बात शेयर नहीं की, मम्मी से भी नहीं की, किसी से भी नहीं की। मेरे ख्याल से उसने अपने घर पे कभी कुछ बताया ही नहीं मेरे से रिलेटेड। बस सात साल छः साल जितना भी चला रिलेशन वो चलाते गए चलाते गए, कभी खुशी कभी गम, लड़ाई झगड़े प्यार सब चलता रहा, सब जायज़ था। देखो जितना मेरा टाइम था मतलब मैंने दे दिया, स्पेंड किया अपना, उसने अपना टाइम स्पेंड किया। जब लास्ट टाइम आया, जब उसने बस मेरे को ये कह के टाल दिया कि मैं नहीं रह सकती, बस मेरी शादी हो रही है, मेरे घर वालों ने मेरी शादी कर दी, तो बस ठीक है, काफ़ी स्ट्रेस में रहा मैं, काफ़ी टाइम तक स्ट्रेस में रहा मैं, दो तीन महीने मुझे लग गए थे उस चीज़ में आने में। शायद मैं आज अपोजिट हूँ इसका, शायद तक उस टाइम मेरे को तुम देख लेते तो मैं उल्टा था।
तो मतलब कि आठ, सात, आठ साल का रिलेशन और लास्ट में ये कह के ख़त्म हो जाता कि मेरे घर वालों ने मेरी शादी कहीं और फिक्स कर दी है। आपका मतलब फ़ोन आया था या मिलने आई थी उन आपको, या क्या उस टाइम पे क्या माहौल था?
नहीं, वो जैसे उसको बताया ना, उसने मेरे को बता दिया था कि मेरी मैरिज हो रही है, मुझे लगा मजाक कर रही है, तो मैं कुछ नहीं बोला, मजाक मेरे को लगा मजाक है। फिर उसने लास्ट टाइम मेरे को फ़ोन पे बोला, जैसे वो दूरियां होती है ना, वो फ़ोन ना करना, मैसेज ना करना, रिप्लाई ना करना, गुड मॉर्निंग सुबह तो गुड मॉर्निंग दिन में हो रही है, रात को हो रही है, ऐसी बातें मतलब इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया था। मैं समझ तो गया था कि ये मेरे को इग्नोर कर, कर रही है, पर मैंने अपने आप को समझा लिया था कि कोई फ़ायदा नहीं है उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ अगर मैं आज शादी कर भी लूँगा, उसका घर तुड़वा भी दूंगा, मतलब उसका रिश्ता तुड़वा भी दूंगा, तो कोई फ़ायदा नहीं होएगा उस चीज़ से। मैंने अपने आप को इतना समझाया, मैं अपने आप को ही कोसता रहा कि तेरी गलती है, तूने प्यार किया, क्यों किया, किस लिए किया, अपने आप को।
तो मतलब जब आप लोग रिलेशन में थे तब आपकी आपस में बात नहीं होती थी कि हाँ हमने शादी करनी है? बात तो होती होगी।
हमने तो बच्चों के नाम भी रख लिए थे।
जब वो ये बात करती थी कि हमारे बच्चों का नाम ये है, हमारे बच्चों का नाम वो होगा, हम शादी करेंगे, तो फिर घर बात क्यों नहीं की?
यार वो तो मैं, ये तो सवाल सवाल ही रह गया मेरा भी।
तो ऐसी कोई खास चीज़ जो आप ज़िंदगी भर नहीं भुला सकते, एक कुछ या हसीन पल या सबसे दुखदायक पल जो आप कभी नहीं भुला सकते ज़िंदगी में?
ज़िंदगी में शायद मैं कोल्ड कॉफ़ी और चीज़ चिल्ली नहीं भुला सकता।
तो मतलब आप जब भी मिलते थे ये दोनों खाते थे। गाइस, भावुक हो गया है, रोने लग गया लड़का हमारा। <laughs> ए! बस देख रही है तुझे वो, कुछ बोलना चाहते हो? हैं? देख रही है तुझे वो। तो गाइस एक और चीज़ बता दूं, पीछे कैमरामैन भी टपक टपक खूब रो रहा है, खूब।
कोई बात नहीं, बहुत स्ट्रॉन्ग है वो।
पानी चाहिए आपको?
Okay.
Are you okay? Are you fine? वो आपको देख रही है, आप उसके बारे में कुछ कहना चाहते हो?
नहीं बस ठीक है।
तो गाइस आठ साल से चला वन साइडेड लव, उसके अगले सात साल दोनों का रिलेशन चला, उसके बाद लड़की ने कर ली शादी। मतलब आठ और सात पंद्रह साल। पंद्रह साल के बाद लड़की अचानक से बोल देती है कि मेरे घर वालों ने मेरा रिश्ता कर दिया है, I am sorry. तो आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? ज़रूर बताना मुझे कमेंट्स में कि ऐसा मतलब और भी कहीं होता होगा, और लोगों के साथ भी होता होगा, तो इस सिचुएशन में इंसान को क्या करना चाहिए? पच्चीस साल में से पंद्रह साल इसने अपनी ज़िंदगी के उसके नाम किए हैं, पंद्रह साल। मुझे समझ नहीं आ रहा मुझे क्या कहना चाहिए, क्या बोलना चाहिए।
इस सिचुएशन में कुछ नहीं करना चाहिए, अपने आप पे काबू रखना चाहिए। मैं कभी गलत गलत नहीं चला, बस सही है, ठीक है, जो हुआ ठीक है। अपने आप को स्ट्रॉन्ग करो, मेंटली स्ट्रेस लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। लोग आएंगे और लोग जाएंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। किसी के रहने से ना रहने से कोई, सब अपना अपना जी रहे हैं, वो अपना जी रहे हैं, मैं अपना जी रहा हूँ। बल्कि मैं तो डबल अच्छा जी रहा हूँ कि मैं हंसता रहता हूँ, मैं अपोजिट हो गया। पहले शायद मैं ऐसा ही था, जैसा अब हुआ। बहुत टाइम बाद मैं मतलब आज रोया हूँ, मतलब मैंने आज को डेढ़ साल हो गया मेरे ख्याल से अलग हुए को, और उसके बाद आज रोया।
तो उसकी शादी वाले दिन आप कहाँ थे?
शादी वाले दिन मेरा मतलब उन्हीं दिनों में मेरा ना एक्सीडेंट हो गया था गाड़ी का। मुझे याद है जैन की बात है, जैन में मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था। तो मेरे पास गाड़ी नहीं थी उसकी, मेरे को ऐसे था कि ना जैसे ना मुझे हर शादी में पता होता है कि क्या किस टाइम होगा, तो मुझे जैसे कि वो पता था कि लावा या कुछ ऐसा कुछ होगा, तो मुझे लगा कि 10-11 बजे उसका होगा। मैंने सेम टू सेम गाड़ी को मेरे दोस्त से मांगा। <clears throat> मैं कहा यार मेरे को ना गाड़ी दे तेरी, सेम गाड़ी थी उसके पास भी, नंबर अलग था, मेरे को क्या पता नंबर पहचानती है नहीं पहचानती, पर मैंने उस गाड़ी को धुला ही रहा था। इतने में मेरे को पास किसी की स्नैप आई है, स्नैप नहीं स्टोरी आई कि मैंने देखा यार कि वो बस लावा ले रहे थे। वो
और आप जा नहीं पाए। आपका वैसे मन था कि मैं जाऊँ शादी के अंदर,
मेरा मन था मैं लावा के अंदर तो जाऊं, पर मैं नहीं चाहता था कि यार मेरी वजह से उसका कोई रिश्ता टूटे या कुछ हो अभी शादी वाले दिन किसी का भी मैं, मैं बुरा नहीं चाहता कि ठीक है बस ठीक है उसकी मर्जी है, उसको जो ठीक लगा उसने अपना किया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है मैं अच्छा हूँ, फिट हूँ, मोटा हो गया देख लो।
तो फिर भी कुछ एक लाइन उसके लिए हो जाए, कुछ जो भी आप मैसेज देना चाहते हो, वो आपको देख रही है, मैं बता रहा हूँ वो आपको देख रही है।
तुम जाओ जैसे भी हो खुश रहो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं भी खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। ये तो बस ऐसे ही समझो।
याद आई जाती है गाइस, पंद्रह साल।
कभी कभी चीज़ चिल्ली ने याद दिलाई है, चीज़ चिल्ली और कोल्ड कॉफ़ी बीच में ना आती ना, तो nitin जी के सवाल ही ऐसे हैं ना, क्या करें हम अब, रिपोर्टर बन सकते हैं।
तो गाइस मेरी यही अपील है, तो गाइस कोई भी इंटरकास्ट का मामला हो या किसी भी चीज़ का मामला हो, तो जब रिश्ता शुरू होता है ना, तो इंसान को तभी ये चीज़ें क्लियर कर लेनी चाहिए आपस में कि हमने शादी करनी है नहीं करनी, रिश्ता रखना है नहीं रखनी, इस रिश्ते को कहाँ तक लेके जाना है।
स्टार्टिंग में तो सब रिश्ते बनाते हैं, बाद में सब बंद हो जाता है। लास्ट में आके सब यही कहते हैं कि मेरे पापा नहीं मानेंगे, मेरी मम्मी नहीं मानेगी, पता नहीं कैसे लोग छः सात साल रह भी लेते हैं साथ में, उसके बाद भी पता नहीं कैसे दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं, पता नहीं, मैं नहीं जानता इस चीज़ को, मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। मैं तो आज भी कहता हूँ बड़ा मुश्किल है मेरे लिए।
तो गाइस बस यही बात है कि पहले क्लियर होनी चाहिए चीज़ें, कि आपको पता है अगर आपके घर वाले नहीं मानेंगे तो आप ये कदम मत उठाएं, अगर पता है घर वाले मान जाएंगे तो आप बेझिझक इस चीज़ में आगे चलिए। तो गाइस अगर किसी के ऊपर ऐसी सिचुएशन आती है तो उसको शोभित की तरह ही करना चाहिए, खुद को समझाना चाहिए, गलत स्टेप नहीं लेना कोई भी, खुद को मोटिवेट करो, खुद को खुद संभालो, किसी और की ज़रूरत मत देखो कि वो मुझे संभालेगा वो संभालेगा।
आपकी फैमिली सबसे पहले है, आप अपनी फैमिली के लिए हमेशा रहो, बस सबसे सही है। जिसने जाना है वो तो जाएगा, वो क-, वो आपके कहीं नहीं रुकेगा, किसी कुछ भी नहीं होगा। आप हमेशा अपने लिए सोचो, अपने घर वालों के लिए सोचो, the best है। वो जिसने जाना था वो तो गया, अब मैं उसके बारे में सोचूं, परेशान रहूं किस लिए, ऐसा कुछ नहीं है, जो गया सो गया।
ये थी मेरे दोस्त की दुखदायक कहानी, और मुझे तो सब पता ही है, मैं तो शुरू से साथ हूँ। तो जब ये रोता था मैं ही होता था तकरीबन। इसके बाद जब हम शुरू में साथ रहते थे, फिर तो मैं बाहर चला गया था।
हम्म।
शुरू में हम साथ होते थे, मेरे साथ भी कुछ ऐसी घटनाएं घटती थी, मैं इसको आके रोता था, ये मुझे आके रोता था।
अलीशा को बता दे।
तो सब बता रखा है,
अच्छा फिर ठीक
<laughs>
कुछ छुपा नहीं है ना।
है।
तो बस तब के हम सहारे हैं एक दूसरे के।
अभी, अभी क्लेश हो जाएगा फिर झाड़ुओं से।
<laughs> तो बस हम तभी एक दूसरे के सहारे हैं, तब से ही ज़िंदगी भर भी रहेंगे। जहाँ भी कैमरा कट हुआ है ना, वहाँ मैं इसको चुप करवाने गया था और रोई जा रही थी, कब से रो रही थी। मेरा ध्यान तो बाद में गया, मेरा तो मेरा ध्यान कैमरे में था।
मेरे को मेरे को लगा ऐसे ही कर रही है।
तो बस गाइस आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। जिन चीज़ों पे आप स्टैंड नहीं ले सकते हो ना, तो वो चीज़ें मत कीजिए ज़िंदगी में। हर किसी की ज़िंदगी, हर किसी में सेम दिल होता है, छोटा बड़ा कुछ नहीं होता। चाहे वो कितना ही आदमी बाहर से मजबूत हो, लेकिन अंदर से सबका दिल नरम ही होता है। तो किसी का दिल मत दुखाएं, खुशियाँ बांटें, खुशियाँ फैलाएं, खुश रहें। तो आप भी लास्ट में हमारी जनता को कुछ कहना चाहेंगे इसी बारे में?
बस मैं यही कहना चाहूँगा, सैड होने का कोई फ़ायदा नहीं है, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। जो होना था गया, जो कि जिसने जाना था वो गया, कोई दिक्कत नहीं है। चिल करो, घूमो फिरो, ऐश करो, फोटो शूट करवाओ, शादी करवाओ, क्रिएटिव फ्रेम्स को बुक करो, डन। कर रहा है।
क्रिएटिव फ्रेम्स का पेज इंस्टाग्राम पे चेक कर सकते हो। कोई भी बुकिंग लेनी हो आपको, किसी भी वीडियो शूट के रिगार्डिंग, प्री वेडिंग के रिगार्डिंग, फोटो शूट के रिगार्डिंग, बर्थडे पार्टीज, शादी, कुछ भी, मतलब कैसा भी इंडिया में कुछ भी होता हो जिसमें आपको फोटो या वीडियो की ज़रूरत पड़े, तो आप ज़रूर क्रिएटिव फ्रेम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thanks a lot. Channel को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, कमेंट कर देना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना।
Okay, bye bye.
Bye bye guys, good night.